बाल्य कालमा मैं पाट शाला मा थोड़ाश लोको तथा रूद्री वगेरेनू अध्ययन करेलू। पण व्याकरण वगेरे कशु जानू नहीं। मने रही रही ने थया करतू हतू के जो मारे सारी रिते धर्म प्रसार करवो होई तो संस्कृत विद्ध्या भणवे जोईये। मारे 23 वर्षनी उम्मर थै गई हती अने हुँ हवे मने पोताना भणवा माटे घणी मोटी उम्मर नो मानतो हतो। सूरपुराना एक महिनाना निवास दर्म्यान अध्ययन करवाना मारा विचारो पाका थया। मारी इच्छा हती के हुँ एक बेवर्ष थोड़ू व्याकरण शिखी लओ। संस्कृत्च लोकों ने समझी शकूं एटले बस। मैं सूरपुरा माथीज सीधा मथुरा व्रुंदावन जवानू नकी कर्यो। मने विदाय आपवा आखु गाम हिलोले चड़ियो हतु। सवनी आखमा अशुरू हता। दर्वर्षे अहीं आववानू एवो सवनों आग्रह हतो। धर्मनानामे असंख्य लोकोए असंख्य अणगमा उभा कर्या होवा छता। आजे पन जो कोई निश्प्रुह व्यक्ती गाममा आवी जाय तो लोको भाव विभोर्थे जता होई छे। अनियंत्रित साधुओ तथा भिक्षुको तांत्रिको जोतिशियो वगेरे प्रजामा अनिश्रित अने गलानी उपजे तिवु वातावरन बनावता छोडता फवर्ता होई छे। जो आब धाने व्यवसित तथा निश्चित करी शकाई तथा गलनी थी गाली ने योग्य अयोग्य हित अहित नो भेद करी शकाई तो धार्मिक क्षेत्र मां बहु मोटु कार्य थैशके तैम छे। पन तेवु थैशके एवु देखातु न थी। उन्जा थी ट्रेन द्वारा हुँ रवाना थयो। गामलोकोए मने 30 रुपया आग्रह करी ने आप्या हता। हवे मने लाग्यों के जो मारे अध्ययन करवू होई तो पैसानी जरूर पडशे। एटले सपर्ष नहीं करवानों नियम चाली नहीं शके। अज मेर रोकाईने ह हुँ मथुरा आव्यो। हुँ उतर्यो हतो। तैनी सामेज जमुनाजीनो भरपूर प्रवाह। हुँ बैठो बैठो घणिवार आगन तुक श्रद्धालुओने जोतो। त्यों जमुनाजीने खुबज पूज्य मानता। पूज्य मानवा छता स्वच्ता जरायन राकता। गंदकीनो पार नहीं। लोको बोलता जम्ना मैया की कृपा से मारा मनमा प्रश्णो थता। आज जल प्रवाह पर कृपा करतो हशे। प्रकृती पूजनमा अटवायला मानसोने नथी तो एक ब्रह्म निष्ठा थती के नथी प्राकृतिक सौंदर्यनी प्रतीती थती। बस कर आच्मन, मार डूपकी, कर गोंगाट अने धक्का मुक्की करीने निकल बाहर। चारे तरफ गंदकीज गंदकी, थाई गई धार्मिक्ता, करी लिधु कल्यान। थोड़ा दिवस मथुरा रहीने वो व्रुंदावन पहुँचो। के स्टेशने गाड़ी उभी रहशे, पची आ आ आश्रममा रहवा भणवा माटे जैश। निरनाय प्रमाने रेल्वे स्टेशन थी आव्यों, तथा मारी वाद जनावी के मारे संस्कृत भणवूशे। मने रहवानी तथा भणवानी सगवड अहीं मलई शक्षे। आश्र के मने दूर आवेला परमहंस आश्रमनू नाम आपयो, अने त्या जवा सूचन कर्यों। साथो साथ लगु कवमूदी लईने आवतिकाले भणवा आवी जवापन सूचव्यो। विशाल आश्रमना बंद पड़ेला 51 रूमोंने जोता-जोता हुम बहर निकल्यों। अने प मैं लगु कवमूदी जोई। तैनू मुल्य साड़ा दस आना लगभग 65 पैसा हतो। मारी पासे मात्र आठ जाना बच्या हता। बाकी ना अढ़ी आना एटले के 15 पैसा लाववा क्या थी। श्रम्मास्तान न मले तैने मात्र उतरवानी जग्या। पाणी पीवाना कुवासिवाय बिजी कोई सगवड नहीं। अन्नक्षेत्र मा भोजन करो अथ्वा भुख्या रहो। अहीं पोतानू पाथरनू पाथरी ने सुओ अने कुवानो पाणी पीओ। मात्र एक लंगोट श्रम्मास्तान लगाववा कहो। अहीरा सोडू नहातू। एटले जम्वानो तो प्रश्नज नहातो। उमारूज पाथरनू पाथरी ने बैठो अने चिन्ता मा पड़ी गयो। आवती काल्थी भणवानू शरू करवू छे पन लगू कवमू दीविना कैम भणा शे। व्रुंदावन्ना मुख्य मंदिर विहारी जीना दर्शन करवाजा। अने कोई सज्जन देखाय तो अढ़ी आना माग। कोई ते जरूर आपी दैशे। बीर गिरी जीने कही ने हुँ निकले। पाचो व्रुंदावन जवा। सामे आवती प्रत्येक व्यक्तिने हुँ आ अने लालच भरी द्रश्टी थी जोतो। कदाच आ मानस मने अढ़िया ना आपे पण मागवानी हिम्मत ना चाले। कदाच ना पाड़े तो, कदाच अपमान करशे तो। मानस मा ज्यारे याचना वृत्ती जागे छे, त्यारे तैनू तेज, खुमारी अने व्यक्तित्वर धिलू डस जेवू थाई जाई छे, तैनो मने प्रतिक्षण अनुभव थवाला गयो। लगभग डौड माईलना रस्ताओ पर केटला आए मानसो सामे मल्या, मैं सवुने निहाल्या, पण कोई नी पासे अढ़ियाना मागी शक्यो नही। बिहारी जीनू मंदिर हवे नजी कावी गयो हतु। मने थई गयो के हुँ अढ़ियाना मागी शक्यो नही अने पुस्तक विना भणी शक्यो नही। निराशा वधी गयी हती। तेवामा मारी द्रश्टी रोडु पर बैसी ने तोपलामा फळो वेचता एक मानसु पर पड़ी। कोई अगम्य प्रेर्णा थी हुँ तेनी पासे गयो। मारी हत्ज़ी मार आखेला आठ आना तेने बताव्या अने कहो। मारे एक संस्कृत पुस्तक जोईये छे। अढ़ी आना खुटे छे। जो तमे मने आपशो तो हुँ तमने ज्यारे मने मलशे त्यारे पाच्या आपिदैश। पन जो नहीं मले तो नहीं आपू, कशोज विचार कर्या विना, त्याने मने तरतज अढ़ी आना आपी दिधा, मारा आनंद नो पार नहतो, मने थयू, नरसीह महतानी हुंडी भगवाने आवीज रीते स्विकारी हशे, जडप थी हुँ पेली दुकान तरफ दोड़्यो, दुकान बंध थै रहिय दुकान दारे मने पुस्तक आपयो, जाने स्वर्गनो खजानो मनी गयो हुए, तेटला हरक्ती हुँ पाचो फर्यो, हुँ मूर्ती पूजामा बहु मानतो नहीं, तेम चता कोई-कोई वार, प्रसिद्ध मंदिर वगेरे हुए, तो दर्शन करवामा पन बाध मानतो नहीं, बिहारी जीना दर्शन करीने दिवस आथमया पची आश्रम मा आव्यो, आ आश्रमने बंद करवानो दर्वाजो हतोज नहीं, तेम विजली पन हाती नहीं, इटले कोई ने काई कहा विना चुपचाप पोताना आसने जई बैसी गयो, मने बराबर याज छे के एक महिना चुकवी दिदू हतो, अढियाना चुकवी देवानु महत्व न थी, पन जे स्थितिमा श्री भगवान दासे मने अढियाना आप्याहता तेनु महत्व छे, आवा प्रसंगु जीवन भर विसरावा जोईये नहीं, मारा अनुभवो मा थी